Hello and welcome to our YouTube channel. O level की इस प्रैक्टिस सीरीज़ में एक बार फिर से आपका स्वागत है और आज बारी है हमारे Chapter-7 की, जिसका नाम है email Social Networking and e-governance Services। आज इस चैप्टर से हम Important question देखने वाले हैं और इस लेक्चर को किस तरीके से फॉलो करना है ये आपको पता ही होगा अगर आपने पिछला लेक्चर देखा होगा। सबसे पहले आपको इस लेक्चर को अच्छे से देख लेना है और समझ लेना है कि किस सवाल में क्या जवाब सही हो रहा है और वो क्यों सही हो रहा है। उसके बाद आपको चले जाना है डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पर pdf आपको मिल जाएगी, उसमें आपको क्वेश्चंस की करनी है प्रैक्टिस। और जब वहाँ पर आप क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे तो आप समझ पाएंगे कि यहाँ पर लेक्चर में जो भी क्वेश्चन आप देख रहे हैं उसमें से कितने क्वेश्चन आपको समझ में आए हैं और उसमें से कितने क्वेश्चन आप सही कर पा रहे हैं। इस तरीके से जब आप लेक्चर को फॉलो करते हैं तो आपको वो लेक्चर लंबे समय तक वो क्वेश्चन याद रहता है, तो उससे आप एग्ज़ाम में भी उसे कर पाएंगे। तो आइए बढ़ते हैं अपने पहले सवाल की तरफ। तो हमारा पहला सवाल है, E-mail का पूरा नाम क्या है? अब E-mail आपने सुना ही होगा, तो इसका फुल फॉर्म क्या होता है? तो कहीं भी आपका E-mail, ई कॉमर्स या ई शुरुआत में जो लिखा रहता है उसका मतलब होता है इलेक्ट्रॉनिक, और मेल का मतलब तो मेल ही है। तो E-mail का फुल फॉर्म क्या हुआ? इलेक्ट्रॉनिक मेल। अब देख लीजिए कौन सा ऑप्शन सही है, तो इंग्लिश मेल नहीं, इलेक्ट्रिक मेल नहीं, इलेक्ट्रॉनिक मेल, ये हमको मिल गया सही जवाब हमारा। तो E-mail का फुल फॉर्म क्या है? इलेक्ट्रॉनिक मेल है, ये हमारा सही जवाब यहाँ पर हो रहा है। बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ, जो कि है हमारा दूसरा सवाल। इंटरनेट का पूरा नाम क्या है? कि जो हम इंटरनेट कहते रहते हैं उसमें इंटरनेट का फुल फॉर्म क्या होता है? तो इंटरनेट का मतलब होता है, देखिए इंटर का मतलब होता है इंटरनेशनल और नेट का मतलब होता है नेटवर्क। क्या हुआ? इंटरनेशनल नेटवर्क। ठीक है, इंटर मतलब इंटरनेशनल और नेटवर्क, नेट मतलब नेटवर्क। तो यहाँ पर सही जवाब है हमारा बी वाला, इंटरनेशनल नेटवर्क, इंटरनेट का पूरा नाम होता है। तो ये हो गया हमारा दूसरा सवाल। बढ़ते हैं अपने तीसरे सवाल की तरफ। डिजी लॉकर को किस वर्ष में लॉन्च किया गया था? तो जो हमारा डिजिटल लॉकर है जिसमें हम अपने ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स रख सकते हैं, वो किस साल लॉन्च हुआ था? तो वो लॉन्च हुआ था हमारा 2015 में। ये सवाल आप याद रखिएगा, ये पूछा जाता है बार-बार। बढ़ते हैं अपने चौथे सवाल की तरफ। टेलीग्राम किसके द्वारा विकसित किया गया? तो जो टेलीग्राम आप चलाते हैं जिससे आप मैसेज कर पाते हैं, वो किसके द्वारा विकसित किया गया था? तो उनका नाम था पीवेल ड्रॉप। ये वो थे जिन्होंने किसका संस्थापक थे? ये, ये टेलीग्राम को विकसित किए थे। ठीक है, तो यहाँ पर सही जवाब है हमारा डी वाला। बढ़ते हैं अपने पांचवें सवाल की तरफ। हमारा पांचवा सवाल है, डिलीट किया गया मेल कहाँ संग्रहित किया जाता है? तो कोई मेल अगर आपने डिलीट कर दिया गया है तो वो कहाँ पर सेव होता है? क्या वो ट्रैश में होता है, सेंट में होता है, इनबॉक्स में होता है या आउटबॉक्स में होता है? तो फ़ोन में भी कोई फ़ोटो अगर आप डिलीट कर देते हो तो वो कहाँ जाकर स्टोर होती है? वो जाती है ट्रैश में। फ़ोटो भी कहाँ रहती है? ट्रैश में रहती है। वैसे ईमेल का भी एक ट्रैश बॉक्स है कि अगर आपने कोई चीज़ डिलीट कर दी है तो वो ट्रैश मेल में चला जाता है। तो यहाँ पर सही जवाब है हमारा ए वाला। ठीक है, अब बाकी ऑप्शन का क्या यूज़ है इसको भी समझ लीजिए। सेंट मेल का मतलब होता है जो मेल आपने भेजा हो, इनबॉक्स मतलब जो मेल आपके पास आया हो, आउटबॉक्स मतलब मेल तो आपने भेज दिया है पर रिसीवर के पास अभी पहुंचा नहीं है, तब तक ये कहाँ रहता है? आउटबॉक्स में रहता है। तो यहाँ पर डिलीट के बारे में पूछा गया है तो हमारा ए ऑप्शन ट्रैश सही है। बढ़ते हैं अपने छठवें सवाल की तरफ। पीओएस मशीन द्वारा किस प्रिंटर का उपयोग किया जाता है? तो पीओएस मशीन यूज़ की जाती है हमारी थर्मल प्रिंटर में। ये क्वेश्चन याद रखिएगा, थर्मल प्रिंटर के द्वारा पीओएस मशीन का उपयोग किया जाता है। ठीक है, बढ़ते हैं अपने सातवें सवाल की तरफ। ट्विटर में ट्वीट की अधिकतम शब्द सीमा क्या है? कि ट्विटर में जब आप कोई ट्वीट करते हैं तो उसमें कितना शब्द आप लिख सकते हैं? तो उसमें आप 280 शब्द तक लिख सकते हैं। इससे ज़्यादा अगर आपको शब्द लिखना हो तो आप दूसरा ट्वीट करेंगे और दो ट्वीट मिला के आपका पूरा सेंटेंस या पूरा आप जो कहना चाहते हैं वो पूरा होगा। लेकिन एक ट्वीट में आप 280 शब्द ही लिख सकते हैं, ये इसकी शब्द सीमा होती है। इसीलिए देखिए जब कोई बड़ा ट्वीट करना होता है तो वो इमेज ट्वीट कर देते हैं, कोई चीज़ लिख के उसका स्क्रीनशॉट लेके उसे पेस्ट कर देते हैं, क्योंकि यहाँ पर 280 शब्द से ज़्यादा हम नहीं लिख सकते हैं। बढ़ते हैं अपने आठवें सवाल की तरफ। इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन में किस कोड की ज़रूरत पड़ती है? तो जब कभी भी आप इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन करते हैं तो क्या आपको स्विफ्ट कोड की ज़रूरत पड़ती है, आईएफएससी की ज़रूरत पड़ती है, नेफ्ट की ज़रूरत पड़ती है या नन की ज़रूरत पड़ती है? तो ये दोनों जो कोड होते हैं ये तो आप यूज़ भी किए होंगे, नेफ्ट भी आप करते हैं जब रुपए भेजना हो, ये तो लेकिन देश के अंदर होता है। आईएफएससी कोड भी आप यूज़ करते हैं जब खाते में रुपए लगाते हैं या दूसरे के खाते में रुपए लगाते हैं। लेकिन जो स्विफ्ट कोड है ये कोड तब ज़रूरत होती है जब आप इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन कर रहे हो। तो यहाँ पूछा गया है इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन करते समय किस कोड की ज़रूरत पड़ती है, तो आपको लगाना है स्विफ्ट कोड। इस कोड की ज़रूरत पड़ती है जब आप इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन कर रहे हो। बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ जो कि है हमारा नौवां सवाल।
निम्न में से कौन सा सोशल मीडिया वेबसाइट नहीं है? तो जी ये जो ऑप्शन दिए गए हैं इसमें कौन सी सोशल मीडिया वेबसाइट नहीं है? क्या फेसबुक आपकी सोशल मीडिया वेबसाइट नहीं है? नहीं, फेसबुक तो सोशल मीडिया वेबसाइट है। ऑर्कुट है, गूगल प्लस है, मतलब ये तीनों तो आपकी क्या हो गई, ये तीनों तो आपकी सोशल मीडिया वेबसाइट है, पर जीमेल आपकी सोशल मीडिया वेबसाइट नहीं है। इसका यूज़ क्या होता है, जीमेल से आप मेल को भेजते हैं, यहाँ पर आप लोगों से जुड़ नहीं रहे हैं फेसबुक जैसे, तो ये सोशल मीडिया वेबसाइट नहीं है। और यहाँ पर पूछा गया है नहीं के बारे में, तो जीमेल पे हमें टिक कर देना है कि ये वाला ऑप्शन आपका सोशल मीडिया वेबसाइट नहीं है। बढ़ते हैं अपने दसवें क्वेश्चन की तरफ। E-mail भेजते समय किस लाइन में संदेश की विषय वस्तु के बारे में बताया जाता है? तो अगर आप कोई मेल भेज रहे हैं तो उसमें आप एक लाइन ऐसी लिखते हैं जिसमें सब्जेक्ट आता है आपका कि किस बारे में आप लिख रहे हैं। जैसे आप लिखते थे, लेटर लिखते थे तो विषय लिखते थे, बुखार के लिए प्रार्थना पत्र, तो एक लाइन में आप पूरे मेल का मतलब आप समझा देते थे किस लिए ये आपने लेटर लिखा है। वैसे E-mail में भी एक लाइन में जो संदेश लिखते हैं उसको क्या कहते हैं, उसको कहते हैं सब्जेक्ट। ठीक है, तो E-mail भेजते समय किसी लाइन में संदेश की विषय वस्तु के बारे में जो लिखा जाता है उसे क्या कहते हैं, उसे कहते हैं सब्जेक्ट। यहाँ पर हमारा सी वाला ऑप्शन सही है। बढ़ते हैं अपने ग्यारहवें क्वेश्चन की तरफ। भारत की पहली राजनीतिक पार्टी जिसने इंटरनेट पर अपनी वेबसाइट बनाई, तो ऐसी कौन सी राजनीतिक पार्टी थी जिन्होंने इंटरनेट पे अपनी पहली वेबसाइट बनाई? मतलब इनसे पहले कोई भी राजनीतिक पार्टी ने वेबसाइट नहीं बनाई थी, तो वो पार्टी थी भारतीय जनता पार्टी। इनके द्वारा सबसे पहले राजनीतिक पार्टी ऐसी थी जिन्होंने अपना वेबसाइट सबसे पहले बनाया था। बढ़ते हैं अपने बारहवें क्वेश्चन की तरफ। हमारा बारहवां क्वेश्चन है, E-mail का पूरा नाम क्या है? तो E-mail का पूरा नाम ऊपर ही हमने डिस्कस किया था, ये होता है इलेक्ट्रॉनिक मेल। इसी को हम क्या कहते हैं, E-mail कहते हैं। बढ़ते हैं अपने तेरहवें क्वेश्चन की तरफ। हमारा तेरहवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा E-mail का भाग नहीं है? मतलब इनमें से कौन सा E-mail के अंतर्गत नहीं आता है? तो E-mail में क्या ये साइन नहीं यूज़ होती? यूज़ होती है। ब्रैकेट नहीं यूज़ होता है, डॉट यूज़ होता है, एट द रेट यूज़ होता है। तो इनमें से कौन सी चीज़ E-mail में यूज़ नहीं होती या E-mail का भाग नहीं है, तो वो होता है हमारा ब्रैकेट वाला ऑप्शन। ठीक है, तो यहाँ पर बी ऑप्शन हमारा सही है कि कोई भी E-mail आप लिखते हैं तो उसमें आप ब्रैकेट नहीं यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, अब आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर इस वीडियो में आपको कुछ भी इंपॉर्टेंट मिल रहा हो और आपकी काम की ये वीडियो हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, जिससे आगे भी हम आपके लिए ऐसी वीडियोस लाते रहें। बढ़ते हैं अपने चौदहवें सवाल की तरफ।
हमारा चौदहवां सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सा निःशुल्क ईमेल सेवा प्रदान करता है? तो मतलब ये जो ऑप्शंस दिए गए इसमें कौन सा निःशुल्क है? तो सबसे पहले रेडिफ मेल, हाँ ये निःशुल्क होता है, याहू निःशुल्क है, हॉटमेल निःशुल्क है। तो ये तीनों ही आपकी दी गई वेबसाइट निःशुल्क हैं, तो आप ऑप्शन लगा देंगे ये सभी, मतलब ये सभी निःशुल्क ईमेल सेवा प्रदान करती है। ठीक, बढ़ते हैं अपने पंद्रहवें सवाल की तरफ। हमारा पंद्रहवां सवाल है, गूगल क्या है? तो आप खुद सोच के बताइए कि गूगल पे आप क्या करते हो। गूगल पे आप जाते हो तो कोई चीज़ आप सर्च करते हो, तो ये क्या होगा? ये होगा सर्च इंजन। तो कोई अगर पूछ रहा है गूगल क्या है, तो गूगल एक क्या है, सर्च इंजन है। इसमें आप कोई भी चीज़ सर्च कर सकते हैं। आगे बढ़ रहे हैं अपने सोलहवें सवाल की तरफ। ई मित्र किससे संबंधित है? तो ई मित्र का संबंध किस चीज़ से है? तो ई मित्र का संबंध है e-governance से। ये गवर्नमेंट की वेबसाइट होती है और ई मित्र का संबंध पूछा गया है तो e-governance से आपको सही निशान लगा देना है। बढ़ते हैं अपने सत्रहवें क्वेश्चन की तरफ। याहू क्या है? अब याहू भी अगर आपने चलाया हो तो याहू पे भी आप क्या करते हैं, कोई भी चीज़ सर्च करने जाते हैं। जैसे गूगल है वैसे ही याहू भी है, लेकिन गूगल का यूज़ बहुत ज़्यादा होता है याहू की तुलना में। तो याहू के बारे में बहुत से बच्चों ने सुना भी नहीं होगा। तो याहू क्या है अगर पूछा जा रहा है तो याहू एक क्या है, सर्च इंजन होता है। तो यहाँ पर सही जवाब क्या है, सर्च इंजन है। बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ, जो कि है हमारा अट्ठारहवां सवाल। व्हाट्सएप की स्थापना कब हुई थी? तो व्हाट्सएप कब बना था यहाँ पर पूछा जा रहा है। तो व्हाट्सएप बना था 2003 में, व्हाट्सएप की स्थापना हमारी हुई थी। तो यहाँ पर सही जवाब होगा हमारा ए वाला कि व्हाट्सएप की स्थापना 2003 में हुई थी। बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। हमारा उन्नीसवां सवाल है, आईआरसीटीसी से क्या आशय है? रेलवे सेवा प्रदाता, ईमेल सेवा प्रदाता, प्लास्टिक मनी या ई वॉलेट। अब आईआरसीटीसी आपने कहीं ना कहीं से सुना ही होगा, जिसमें आर का मतलब रेलवे ही है। तो इसका क्या आशय है आपको जानने के लिए बहुत मेहनत नहीं करनी है। इसका मतलब होता है रेलवे सेवा प्रदाता है। ये रेलवे की सर्विसेज देता है, जैसे टिकट बुक करना, कैंसिल करना, टिकट का ट्रेन कहाँ पहुँची है या ट्रेन आ रही है किस प्लेटफॉर्म पे, ये सारी चीज़ें आप किस पे चेक कर सकते हैं, आईआरसीटीसी पे चेक कर सकते हैं। ये रेलवे सेवा प्रदाता है, यहाँ पर ए ऑप्शन हमारा सही है। बढ़ते हैं अपने बीसवें सवाल की तरफ। एसएमटीपी में एम का क्या अर्थ है? अब एसएमटीपी में एसएमटीपी क्या है? एसएमटीपी एक प्रोटोकॉल है जो ईमेल भेजने के लिए यूज़ की जाती है, जिसका फुल फॉर्म होता है सिंपल मेल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल। तो एम से पूछा गया है तो एम से होता है मेल, इसी से बनता है सिंपल मेल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल और एम का मतलब है मेल, तो यहाँ पर सी ऑप्शन हमारा सही हो जाता है। बढ़ते हैं अपने 21वें सवाल की तरफ। अगर किसी ने हमारा पिछला लेक्चर देखा होगा तो ये 20वां क्वेश्चन वहाँ पर भी आया था। उमंग ऐप को भारत में कब शुरू किया गया? तो उमंग ऐप की शुरुआत हुई थी हमारी 23 नवंबर 2017 में। तो उमंग ऐप के बारे में पूछा जाए कब शुरू किया गया था, तो हमारा ए ऑप्शन यहाँ पर सही है, 23 नवंबर 2017। बढ़ते हैं अपने 22वें सवाल की तरफ। उमंग ऐप का क्या उद्देश्य है? तो अगर बात हो रही है उमंग ऐप की तो उसका उद्देश्य होता है फास्ट ट्रैक मोबाइल गवर्नेंस। यहाँ पर बी ऑप्शन हमारा सही है। बढ़ते हैं अपने अगले सवाल जो कि है हमारा तेईसवां सवाल। हम जीमेल में अधिकतम कितने साइज़ की फ़ाइल अटैचमेंट कर सकते हैं? तो देखिए जीमेल की अगर बात की जाए तो उसमें जो आप मैक्सिमम साइज़ की फ़ाइल अटैच कर सकते हैं वो एमबी होती है 25। 25 एमबी की फ़ाइल तक आप ईमेल में अटैच कर सकते हैं अगर आप जीमेल से सर्विस ले रहे हैं, ठीक है। अगर आप जीमेल से मेल भेज रहे हैं तो 25 एमबी वो मैक्सिमम साइज़ है जिसकी अटैचमेंट आप कर सकते हैं, इससे ज़्यादा की अटैचमेंट यहाँ पर पॉसिबल नहीं है। बढ़ते हैं अपने 24वें सवाल की तरफ। आईएमपीएस का पूरा नाम क्या है? I M P, I M P S का पूरा नाम क्या है? तो आई एम पी एस का फुल फॉर्म होता है immediate payment service. Immediate payment service ये चीज़ है फुल फॉर्म आपके आई एम पी एस का, इसको याद रख लीजिएगा। O level ट्रिपल सी दोनों एग्जाम में ये बहुत बार पूछा जा चुका है। बढ़ते हैं अपने 24वें के बाद 25वें सवाल की तरफ। e-governance प्रक्रिया बदलाव करती है। तो देखिए e-governance सर्विस आने से क्या बदलाव हुआ? पारदर्शिता में हाँ, दक्षता में हाँ, जवाबदेही हुई हाँ। तो यहाँ पर e-governance सर्विस मतलब जो आपका इंटरनेट में ये, अ, इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में हुआ, इससे पारदर्शिता आ गई, दक्षता आ गई और जवाबदेही हो गई कि आपने कोई रिपोर्ट लगाई है तो उसका रिस्पॉन्स भी आ जाता है। तो ये सभी काम हुए हैं e-governance प्रक्रिया के तहत। तो इसमें हमको डी ऑप्शन सही कर देना है। बढ़ते हैं अपने 26वें सवाल की तरफ। टू एफ ए का पूरा नाम है, तो टू एफ ए का फुल फॉर्म होता है हमारा two factor authentication. Two factor authentication मतलब क्या होता है? जब दो बार वो चेक करे आपकी ऑथेंटिसिटी कि आप वही आदमी हैं जो आदमी लॉगिन कर रहा है। जैसे किसी आदमी को आपका पासवर्ड पता चल गया, अब वो लॉगिन कर रहा है आपके जीमेल में, तो अगर आपने टू एफ ए ऑन किया है, मतलब टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन ऑन किया है, तो वो पासवर्ड अगर सही भी रहता है तो वो फिर से आपके फ़ोन पे कोई कोड भेजता है और उस कोड को जब आप डालते हैं तभी आपका ईमेल लॉगिन होगा। मतलब दो बार वो चेक करेगा आपकी क्या ऑथेंटिसिटी कि आप वही आदमी हो कि नहीं। इससे सिक्योरिटी काफ़ी हद तक बढ़ चुकी है और ईमेल हैक होने जैसी समस्या घट चुकी है। तो टू एफ ए का फुल फॉर्म हमारा डी वाला है। बढ़ते हैं अपने 27वें सवाल की तरफ।
ईमेल के लिए संदेश कहाँ बनाए जाते हैं? तो ईमेल के लिए संदेश क्या आप नोटपैड पे बनाते हैं, वर्कबुक में बनाते हैं, मैसेज कंपोजिशन विंडो में बनाते हैं, या इनमें से कोई नहीं? तो ईमेल के लिए संदेश आप बनाते हैं मैसेज कंपोजिशन में। तो जो मैसेज कंपोजिशन विंडो होती है वहाँ पर आप अपना मेल लिख के उसको फॉरवर्ड कर देते हैं या कहें भेज देते हैं। तो यहाँ पर सी ऑप्शन हमारा सही है। बढ़ते हैं अपने अट्ठाईसवें क्वेश्चन की तरफ। इंडिया मार्ट क्या है? तो इंडिया मार्ट एक वेबसाइट है जो कि किसी भी चीज़ को खरीदने बेचने के काम में आती है, और ऐसी वेबसाइट जिस पे कुछ बेचा जा रहा हो या कुछ खरीदा जा रहा हो, ऐसी सर्विस दी जा रही हो, इसे कहते हैं ई कॉमर्स वेबसाइट। कॉमर्स मतलब खरीदना और बेचना, ई मतलब इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में या इंटरनेट की सहायता से। तो इंटरनेट की सहायता से जब कुछ खरीदा या बेचा जाता है तो उसे कहते हैं ई कॉमर्स, और इंडिया मार्ट ऐसी ही एक वेबसाइट है हमारी। तो यहाँ पर सही ऑप्शन है हमारा बी वाला। बढ़ते हैं अपने उनतीसवें सवाल की तरफ। जीमेल के फाउंडर कौन है? तो जीमेल को जिन्होंने बनाया था वो थे पाउल बकेट। ये इनके नाम की स्पेलिंग है। अब इसको कुछ लोग अलग तरीके से भी प्रोनाउंस करते हैं, पर ये आप देख लीजिए, ये हैं हमारे जीमेल के फाउंडर। इसके बाद हम बढ़ते हैं अपने तीसवें सवाल की तरफ। हमारा तीसवें सवाल है, ईमेल का मुख्य कंटेंट कहाँ होता है? कि मतलब आप अगर ईमेल लिख रहे हैं तो उसका सबसे मेन पार्ट कहाँ होता है? तो ईमेल में जो सबसे मेन सेक्शन होता है वो होता है हमारा बॉडी वाला सेक्शन। बॉडी वाला सेक्शन बीच में होता है और यहीं पे आपका सब कंटेंट रहता है, मतलब किस लिए लिखा गया है, आप उस मेल से क्या उम्मीद कर रहे हैं, वो सारी चीज़ कहाँ होती है, बॉडी में होती है। तो ईमेल का मुख्य कंटेंट कहाँ होता है पूछा जा रहा है, तो आपको सही जवाब लगा देना है बॉडी ऑप्शन पे। ठीक, यहाँ से आगे बढ़ेंगे हम अपने इकतीसवें क्वेश्चन की तरफ। सी आर डब्ल्यू का पूर्ण रूप है। अब सॉरी, यहाँ पर सी आर डब्ल्यू नहीं, सी डब्ल्यू आर होना था, ठीक है, सी डब्ल्यू आर, ठीक है। तो सी डब्ल्यू आर का पूर्ण रूप क्या है? तो सी डब्ल्यू आर का फुल फॉर्म होता है कॉन्टिन्यूअस वेव रीडर। यहाँ पर बी ऑप्शन हमारा सही है। बढ़ते हैं अपने बत्तीसवें क्वेश्चन की तरफ। फिर से एक बार C R W continuous wave reader, ठीक, हमारा बत्तीसवां क्वेश्चन है, आपके द्वारा भेजा गया ईमेल कहाँ पर स्टोर होता है? तो देखिए, अगर मेल आपके द्वारा भेजा गया है और वो पहुँच गया है तो वो चला जाता है आपके सेंट वाले बॉक्स में, ठीक है। कहाँ चला जाता है? सेंट वाले बॉक्स में, अगर आपने भेजा और रिसीवर ने रिसीव कर लिया तो। लेकिन आपके द्वारा भेजा गया पूछा गया है, ये नहीं कि वो पहुँच गया है। तो अगर आप कोई मेल भेजें और वो पहुँचा ना हो तो वो रहता है आपके आउट बॉक्स में, ठीक है। आपने भेजा और वो मेल आपका रिसीव ना हुआ हो तो वो तब तक कहाँ रहता है? आउट बॉक्स में रहता है। इसलिए यहाँ पर सी ऑप्शन सही है, क्योंकि पूछा गया है भेजा गया ईमेल कहाँ पे रहता है, ठीक है। तो ये गलती मत करिएगा।
अगर पहुंच गया है तो वो मिलेगा सेंट में, लेकिन अगर भेजा गया है तो आउटबॉक्स में मिलेगा, ठीक है, पहुंचने से पहले तक। बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ, जो कि है हमारा तैंतीसवां सवाल। निम्न में से कौन सा E-mail से संबंधित शब्द नहीं है? तो E-mail से संबंधित शब्द कौन सा नहीं है? तो देखिए रिसीवर संबंधित है, सेंडर भी संबंधित है, जो भेज रहा हो, जो रिसीव कर रहा हो। इनबॉक्स जहां पर आपका मेल आता है, पावर पॉइंट आपका मेल से संबंधित नहीं होता है। तो ये ऑप्शन यहाँ पर सही है कि इनमें से कौन सा E-mail से संबंधित नहीं है, तो वो है पावर पॉइंट। ठीक, बढ़ते हैं अपने चौंतीसवें क्वेश्चन की तरफ। निम्न में से कौन सी साइट सोशल साइट नहीं है? तो सोशल साइट क्या होती है? जहां पर आप लोगों से जुड़ सकते हैं। तो इंस्टाग्राम, यहाँ पर आप लोगों से जुड़ते हैं, लिंक्डइन पे भी आप जुड़ते हैं, यहाँ पर जॉब और प्रोफाइल के ज़्यादा लोग रहते हैं। ट्विटर पे भी आपने देखा होगा लोग अपनी बातें शेयर करते हैं, पर अमेजन पे ऐसा कोई काम नहीं होता है। ठीक है, तो इनमें से कौन सी सोशल साइट नहीं है? तो यहाँ पर आपको सही लगा देना है अमेजन। ये हमारी कोई भी सोशल साइट नहीं है, ये कॉमर्शियल साइट है, ई कॉमर्स साइट होती है। आगे बढ़ रहे हैं अपने पैंतीसवें सवाल की तरफ। प्रथम मेल किसके द्वारा भेजा गया था? तो प्रथम मेल भेजा गया था हमारा 1971 में, और उसको भेजा था रे टॉमलिंसन ने। तो यहाँ पर हमारा सही जवाब है बी वाला, इन्होंने हम क्या किया था, प्रथम E-mail भेजा था। बढ़ते हैं अपने छत्तीसवें सवाल की तरफ। E-mail का पूर्ण रूप क्या है? तो ये सवाल फिर से रिपीट हो रहा है। इसका फुल फॉर्म होता है इलेक्ट्रॉनिक मेल, इसको ज़्यादा नहीं डिस्कस करेंगे। बढ़ते हैं अपने सैंतीसवें सवाल की तरफ। E-mail भेजते समय कौन सी लाइन विषय वस्तु का विवरण देती है? तो वो भी हम देख चुके हैं, ये है सब्जेक्ट वाली लाइन जिसमें हम सब कुछ एक लाइन में समझा देते हैं, इसको भी हमने ऊपर डिस्कस किया है। उमंग ऐप का फुल फॉर्म है, तो जो उमंग ऐप है इसका फुल फॉर्म हमारा होता है unified mobile application for new age governance. तो यहाँ पर हमारा बी ऑप्शन सही है, उमंग ऐप का फुल फॉर्म ये हमारा होता है। इसे आप नोट भी कर सकते हैं, ये भी सवाल बहुत बार पूछा गया है, ये भी एक इम्पॉर्टेंट सवाल हमारा है। बढ़ते हैं अपने उनतालीसवें सवाल की तरफ। किस प्रकार का ई कॉमर्स कंपनियों के बीच में स्थापित होता है? कि मान लीजिए एक कंपनी है और एक दूसरी कंपनी है, ठीक है, ये हो गई कंपनी वन और ये हो गई कंपनी टू, और ये दोनों एक दूसरे के बीच में क्या कर रही है, ठीक है, ये इसको कुछ बेच रही है या खरीद रही है, लेकिन ये दोनों क्या है, कंपनी है, यहाँ पे दोनों कोई आपके उपभोक्ता नहीं है, ठीक है।
तो अगर कंपनी और कंपनी के बीच में ई कॉमर्स स्थापित हो रहा है तो इसको कहते हैं B to B. B to B का क्या मतलब होता है? बिजनेस टू बिजनेस, कि मतलब ये वाला भी बिजनेस करने के लिए खरीद बेच रहा है और ये वाला भी बिजनेस करने के लिए खरीद बेच रहा है, तो ये होता है बी टू बी। ठीक, जैसे कोई मान लीजिए थोक व्यापारी है और वो फुटकर व्यापारी को कुछ भेज रहा है, बेच रहा है, तो दोनों यहाँ पर व्यापारी हैं, दोनों यहाँ पर बिजनेस कर रहे हैं, और ऐसे मॉडल को कहते हैं बी टू बी मॉडल। ठीक, कि बिजनेस वाला ही बिजनेस वाले को बेच रहा है, इसमें कोई यूज़ करने वाला नहीं है, खरीद के यूज़ करेगा, दोनों ही खरीदने के बाद बेच ही रहे हैं सामान को। तो ऐसी अगर चीज़ है कि दो कंपनियां हैं तो उसको कहते हैं बी टू बी मॉडल। तो यहाँ पर ए ऑप्शन हमारा सही है। बढ़ते हैं अपने चालीसवें सवाल की तरफ। जब कोई व्यवसाय अपने उत्पादों को इंटरनेट पर उपभोक्ताओं को बेचता है तो इस प्रकार का वाणिज्य होता है। तो देखिए, जब यहाँ पर सोचिए क्या चीज़ पूछी गई है कि एक तो आपकी क्या है, बिजनेस है, ठीक है, लेकिन दूसरा आपका क्या है, जो दूसरा है वो क्या है, उपभोक्ता है, मतलब ये आपका कस्टमर है। तो ये कैसा मॉडल हुआ, ये हुआ बी टू सी, बिजनेस से कस्टमर की तरफ। तो यहाँ पर हमारा सी ऑप्शन सही है चालीसवें में, कि जब कोई व्यवसाय होता है, कोई व्यवसाय करने वाला है और वो कस्टमर को बेच रहा है, उपभोक्ता को बेच रहा है, तो इसे बी टू सी मॉडल कहते हैं। आगे बढ़ रहे हैं अपने इकतालीसवें सवाल की तरफ। ई कॉमर्स की परिभाषा क्या है? तो इंटरनेट पर ईमेल का प्रसारण नहीं, कैटलॉग और टेलीफोन के माध्यम से बिक्री नहीं, इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से व्यवसाय और संचार लेन देन माध्यम। हाँ, ये सही है कि जब आप इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से मतलब इंटरनेट का यूज़ करके आप बिजनेस करते हैं और लेन देन करते हैं तो उसको हम क्या कहते हैं, ई कॉमर्स कहते हैं। ई मतलब क्या होता है, इलेक्ट्रॉनिक, कॉमर्स मतलब खरीदना बेचना, अभी ऊपर ही बताया। जब इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से आप कुछ खरीद और बेच रहे हैं तो इसे क्या कहते हैं, ई कॉमर्स मॉडल कहते हैं। यहाँ पर सी ऑप्शन हमारा सही है। बढ़ते हैं अपने बयालीसवें क्वेश्चन की तरफ। सार्वजनिक अस्पतालों के लिए ऑनलाइन प्रणाली प्रक्रिया शुरू की गई। तो ये प्रक्रिया ऑनलाइन प्रक्रिया मतलब जब आप डॉक्टर को दिखाने जा रहे हैं और आप पहले से ही नंबर लगा ले रहे हैं, वहाँ जाके आपको नंबर नहीं लगाना है। ये बीएचयू में भी होता है, बड़े-बड़े सरकारी अस्पतालों में भी ये चीज़ होती है कि आप ऑनलाइन ही नंबर लगा लें, जिससे आपको जाकर वहाँ पर दिक्कत ना हो, पहले से ही आपको डॉक्टर अलॉट हो जाते हैं। ये प्रक्रिया शुरू हुई जुलाई 2015 में। तो यहाँ पर सही ऑप्शन हमारा ए वाला है। बढ़ते हैं अपने तिरालीसवें क्वेश्चन की तरफ। उमंग ऐप निम्न सेवाओं को सुलभ कराता है: इनकम टैक्स फाइल करना, आधार और पीएफ फंड क्वेरी को हल करना, गैस सिलेंडर बुक करना या उपरोक्त सभी। तो उमंग ऐप से आप ये सारे काम कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर डी ऑप्शन हमारा सही है। बढ़ते हैं अपने चौवालीसवें क्वेश्चन की तरफ।
एनईजीपी का सबसे सफल प्रोजेक्ट है। तो एनईजीपी का सबसे सफल प्रोजेक्ट है हमारा पासपोर्ट सेवा प्रोजेक्ट। तो यहाँ पर बी ऑप्शन हमको सही कर देना है कि एनईजीपी का सबसे सफल प्रोजेक्ट हमारा बी वाला है, पीएसपी जिसे कहते हैं पासपोर्ट सेवा प्रोजेक्ट। बढ़ते हैं अपने पैंतालीसवें क्वेश्चन की तरफ। पीएसपी से संबंधित इनमें से कौन सी कंपनी एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के विकास और सरकार को असिस्ट करने के लिए उत्तरदायी है? तो ये कोई और कंपनी नहीं, हमारे टाटा जी की कंपनी टाटा कंसल्टेंसी सर्विस है, टीसीएस नाम से भी इसे हम जानते हैं। यहाँ पर सही ऑप्शन है हमारा सी वाला। बढ़ते हैं अपने छियालीसवें क्वेश्चन की तरफ। उमंग एप्लीकेशन किस पहल का एक हिस्सा है? तो उमंग एप्लीकेशन कब आया था? जब डिजिटल इंडिया लाया गया था भारत सरकार के द्वारा, तब ये हमारा उमंग ऐप आया था। तो यहाँ पर सही ऑप्शन है हमारा डी, डिजिटल इंडिया। बढ़ते हैं अपने सैंतालीसवें क्वेश्चन की तरफ। सारथी कब लॉन्च हुआ? तो सारथी लॉन्च हुआ था जुलाई 14 2017 में। यहाँ पर हमारा ए ऑप्शन सही है। बढ़ते हैं अपने अड़तालीसवें क्वेश्चन की तरफ। आईआरसीटीसी द्वारा इंटरनेट टिकटिंग ऑपरेशन किस तारीख को शुरू किया गया था? तो इंटरनेट टिकटिंग ऑपरेशन शुरू किया गया था हमारा 3 अगस्त 2002। ठीक है, तो बी ऑप्शन हमारा यहाँ पर सही है कि इस समय इंटरनेट टिकटिंग की शुरुआत हुई थी। बढ़ते हैं अपने उनचासवें क्वेश्चन की तरफ कि व्हाट्सएप ग्रुप में अधिकतम कितने सदस्य आप जोड़ सकते हैं? तो कोई आप व्हाट्सएप ग्रुप बनाते हैं तो वहाँ पर अधिकतम लोग जोड़ने की सीमा है 256। इससे ज़्यादा आपको अगर जोड़ने हो तो आप दूसरा ग्रुप बनाएंगे, इससे ज़्यादा लोग आप, इससे ज़्यादा लोग आप एक ग्रुप में जोड़ नहीं सकते हैं। बढ़ते हैं अपने आज के आखिरी सवाल की तरफ, जो कि है हमारा पचासवां सवाल। OLX क्या है? तो मैं पहले ही बता चुका हूँ, जब भी किसी वेबसाइट पे कुछ खरीदा या बेचा जा रहा है तो वो होती है हमारी ई कॉमर्स वेबसाइट। ठीक है, तो किसी वेबसाइट पे कुछ खरीदा या बेचा जा रहा है तो वो कैसी है? ई कॉमर्स वेबसाइट। यहाँ पर बी ऑप्शन हमारा सही है। तो ये था आज का हमारा 50 क्वेश्चन। अब इसके बाद आपको डिस्क्रिप्शन में जाना है, pdf डाउनलोड करनी है और वहाँ पर इन क्वेश्चनों की प्रैक्टिस करके देखना है कि कितने क्वेश्चन यहाँ पर जो आपने पढ़े हैं उनको आप कर पा रहे हैं। ठीक है, अब अगर ये वीडियो आपको काम की लगी हो, इसमें कुछ भी आपको अच्छा लगा हो और हमारी मेहनत आपको पसंद आई हो, तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं अगले चैप्टर के साथ। Thank you.